हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, प्रोटीन की द्वितीयक संरचना। जी हाँ, इस video में हम आपको बताएंगे कि प्रोटीन की द्वितीयक संरचना किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, इसके बारे में हम आपको vistar purvak समझाएंगे। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे प्रोटीन की द्वितीयक संरचना। इसमें लिखेंगे किसी प्रोटीन की द्वितीयक दो डिग्री संरचना का संबंध उस आकृति से है जिनमें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला पाई जाती है। ये दो प्रकार की होती है। नंबर एक अल्फा हेलिक्स संरचना, नंबर दो बीटा प्लीटेड शीट संरचना। अब नंबर एक हेडिंग डालेंगे अल्फा हेलिक्स संरचना। इसमें लिखेंगे इस संरचना में पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला दक्षिणावर्ती पेंच के समान मुड़ी रहती है। इसमें प्रत्येक अमीनो अम्ल अवशिष्ट का एनएच समूह कुंडली के अगले मोड़ पर स्थित सी डबल बॉन्ड ओ समूह के साथ हाइड्रोजन आबंध बनाता है। बालों व ऊन जैसी रेशेदार प्रोटीनों की संरचना इस प्रकार की होती है। अब हम आपको अल्फा हेलिक्स की संरचना को हम आपको चित्र के माध्यम से समझाएंगे। ये है अल्फा हेलिक्स संरचना का चित्र। यहाँ पर चित्र में देखिए सी डबल बॉन्ड ओ के बाद क्या लगा है, हाइड्रोजन बंध। हमने यही परिभाषा में अभी आपको बताया है कि यहाँ पर लिखा है कि सी डबल वन ओ समूह के साथ हाइड्रोजन आबंध बनाता है। तो यहाँ पर चित्र में देखिए सी डबल वन ओ, यहाँ पर ये क्या बना है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। यहाँ पर आप देखिए सी डबल वन ओ, यहाँ पर क्या बन रहा है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है। यहाँ पर भी आप देखिए C double one O oxygen के बाद क्या बन रहा है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड। तो यहीं पर यही लिखा है कि इस संरचना में पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला दक्षिणावर्ती पेंच के समान मुड़ी रहती है। इसमें प्रत्येक अमीनो अम्ल अवशिष्ट का एनएच समूह कुंडली के अगले मोड़ पर स्थित सी डबल वन ओ समूह के साथ हाइड्रोजन आबंध बनाता है। यानी कि सी डबल वन ओ जो समूह है, इसके बाद क्या बनता है यहाँ पर बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड, यानी कि ओ और एच, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या बनता है, हाइड्रोजन बंध बनता है। तो हमने आपको अल्फा हेलिक्स की संरचना को लिखकर बताया है और हमने आपको चित्र के माध्यम से समझाया है कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे।
अब अगले डालेंगे बीटा प्लीटेड शीट संरचना। इसमें लिखेंगे इस प्रकार की संरचना में सभी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं खुली हुई अवस्था में एक दूसरे के पार्श्व में स्थित होती हैं तथा परस्पर अंतराण्विक हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़ी होती है। अतः इस प्रकार की संरचना वाली प्रोटीन मुलायम होती है। रेशम की संरचना ऐसी ही होती है। तो ये हमने आपको अभी लिखकर बताया है कि बीटा प्लीटेड शीट संरचना के बारे में हमने आपको लिखकर बताया है। अब हम आपको चित्र के माध्यम से समझाएंगे। ये है बीटा प्लीटेड शीट संरचना का चित्र। तो इस चित्र के माध्यम से हम आपको समझाएंगे। तो इसमें देखिए, इसमें भी सी डबल वन ओ, इसके बाद क्या लगा है, हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या लगा है, हाइड्रोजन बंध, यानी कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या है ये, हाइड्रोजन बॉन्ड। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर है सी डबल बॉन्ड ओ और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या, हाइड्रोजन बंध, यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड। तो सबसे पहले हमने आपको बीटा प्लीटेड शीट संरचना को लिखकर बताया है, फिर हमने चित्र के माध्यम से आपको समझाया है। तो इस video mein humne aapko बताया है कि प्रोटीन की द्वितीयक संरचना किसे कहते हैं। ये दो प्रकार की होती है। नंबर एक अल्फा हेलिक्स संरचना, नंबर दो बीटा प्लीटेड शीट संरचना। इसके बारे में भी हमने आपको vistar purvak समझाया है। तो बच्चों, अगर हमारा video आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।